पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने वाला पहला राज्य बनेगा यूपी। जी हाँ, तो आज की इस वीडियो में हम मुख्य रूप से जानेंगे कि आखिरकार उत्तर प्रदेश में किन किन जगहों पर हवाई अड्डे वर्तमान में हैं अंतर्राष्ट्रीय और किन किन जगहों पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे बनने जा रहे हैं, जिसके चलते हम सभी उत्तर प्रदेश से डायरेक्ट विदेश यात्रा कर सकेंगे। नमस्कार, मैं मोनाली पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। जी हाँ, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 2012 तक उत्तर प्रदेश में सिर्फ लखनऊ और वाराणसी में ही अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे थे। हालांकि बीते 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कुशीनगर में भी एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है और अयोध्या में भी हवाई अड्डे का काम जोरों शोरों पर है। जी हां, हाल ही में राज्य सरकार का एक बयान सामने आया है कि देश के किसी भी राज्य के मुकाबले उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे होंगे। राज्य में फिलहाल 8 हवाई अड्डे चालू हैं, जबकि 13 हवाई अड्डों और 7 हवाई पट्टियों को विकसित किया जा रहा है। बयान में कहा गया है कि राज्य अब 5 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे बनाने की राह पर है। इनके बनने के बाद यहां से सीधे लोगों को विदेश जाने की फ्लाइट मिल सकेगी। 25 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का शिलान्यास करने जा रहे हैं। जी हाँ, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अयोध्या में भी हवाई अड्डा बनने का काम जोरों शोरों पर है और अगले साल तक इसे शुरू भी किया जा सकता है। वहीं पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा एनसीआर यानी कि नोएडा के जेवर में बनाया जाना है, जिसके चलते यात्री सीधे यहां से विदेश तक की यात्रा को कर सकेंगे।